एक जितना कमज़ोर होगा, तूसरे ने उतनी ही ताकत होगी क्या कंटिन्यू की जाएगी स्टोरी, क्या सिर्फ सल्मान के नाम से फिल्म हो पाएगी हिट, कौन सी गलतियों से बचना होगा फिल्मेकर्स को नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपकी होस्ट पंखुरी और आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है बॉली ग्राड स्टूडियोज में बचरंगी भायजान से पहले सल्मान को डेविल का नाम मिला था और अपने डेविल के नए और एक अनोखी कैरेक्टर के साथ सल्मान ने अपने सभी फैंस को काफी सप्राइज भी किया था ये एक ऐसी फिल्म थी जिसे फैंस, ओडियन्स और क्रिटिक्स सभी की तरफ से काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला था और अब इसी फिल्म का पार्ट टूब बहुत ही जल्दी हम सब के सामने आने वारा है फिल्म में करसा सल्मान दोनों ही किक्टू पर काम कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि इस फिल्म की कहानी को वहीं से कंटिन्यू किया जाएगा जहां पर वो खतम हुई थी मतलब किक के end में हमने देवी यानिकी सलमान को एक पुलिस के रूप में देखा था और इस फिल्म में हमें वो इंस्पेक्टर देवी लाल सेंग और डेविल दोनों के ही रूप में नजर आएंगे और उनका साथ देंगे हिमानशु यानिकी रंदीत जहां इंस्पेक्टर देवी अपने हिसाब से लीगल वे में काम करेगा तो वहीं जो गुनेगार नहीं मानेगा उससे डेविल अपने हिसाब से समझाएगा मतलब एक ही फिल्म में हमें सलमान के दो शेड्स गुड और बैड दोनों ही नजर आएंगे उनका पुलिस वाला जो किरदार है वो कहीं न कहीं आपको चुलबूल पांडे की याद तो जरूर दिलाएगा और उनका डेविल वाला किरदार किक से एक लेविल अप होगा और जिसके action scenes भी काफी upgraded होंगे वैसे सोचने वाली बात तो ये है कि कि आज का जैसा scenario है उसमें सिर्फ सल्मान खान की नाम से फिल्म चल जाएगी पहले ऐसा होता था कि जब भी ऐसा सुनने में आता था कि सल्मान खान की फिल्म लगी है या आने वाली है तो लोग बस उनका नाम सुनकर ही उनकी फिल्म देखने चले जाते थे फिर चाहे फिल्म कैसी भी हो लेकिन आज कल की ओरियंस कोई भी फिल्म देखने जाती है तो सबसे पहले फिल्म की कास्ट, उसकी स्टोरी, फिल्म को मिले रिव्यूज, उसके गाने, उसका पोस्टर, उसका ट्रेलर, प्रोमो और नाजने क्या-क्या देखती है इसलिए आज सलमान की फिल्म आने वाली है, ये सुनकर सिर्फ लोग 10% ही एकसाइटल होते हैं साथी, जब भी कोई रीमेक फिल्म बनती है, तो लोग उसे ओरीजिनल्स फिल्म के साथ तो जरूर कमपैर करते हैं और अगर उन्हें फिल्म पसंद नहीं आती है, तो वो उसे बॉयकॉट या ट्रॉल करने के पीछे से हटते नहीं है और आज कल के तो बड़े स्टार्स की फिल्मों को जल्दी निशाना बनाया जा रहा है इसलिए फिल्मेकर्स को किक टू बनाते वक्त सबसे पहले तो फिल्म की स्टोरी पर काफी फोकस करना होगा ये एक ऐसी स्टोरी होनी चाहिए जिसका बेस किक से मिलता हो और उन्हें सलमान के साथ साथ बाकी सब के किरदारों को भी एहमियत देनी होगी इसके अलावा वो फिल्म के आक्शन को लेकर भी कोई गलती नहीं कर सकते और उन्हें रियलिस्टिक आक्शन दिखाना ही होगा उसमें VFX का भी कम यूज करना होगा ताकि देखने वाले उसे फेक का टैग न लगा दे और साथ ही उन्हें फिल्म के टीजर और ट्रेलर पर भी काफी ज़ादा काम करना होगा क्योंकि लोग मुवी से पहले ट्रेलर ही देखते हैं और उन्हें डायलॉग्स, टैग लाइन या किरदारों के नाम को लेकर भी काफी कैरफुल रहना होगा ताकि वो किसी भी तरह की कॉंट्रवर्शी का सिकार ना हो आपको क्या लगता है? कैसी होगी किक्टू? हमें बताइए कॉमेंट सेक्शिन में साथ ही जाते जाते आपको एक बहुत ही इंपोर्टन निउस दे दूँ अगर आप भी सिनमा के दुनिया से जुड़ना जाते हैं, काम करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए एक जॉब लिंक दी हुई है, उस पर क्लिक कीजे और इस ओपरजिनिटी का भर पूर फायदा उठाईए तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको वीडियो पसंद आई है, तो इसे लाइक कीजे, शेर कीजे और बॉलिग्राड स्टूडियोज को भी जरूर सब्सक्राइब कीजे, आज की स्ट्रिप लिखी है, मनीशा विधानी ने झाल